ये छोटी सी तुलसी कुछ ही महीनों में कितनी बड़ी तुलसी बनके तैयार हो गई है। तो मैंने क्या fertilizer दिया है, कैसे केयर किया है, मैं आज आपको वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो तुलसी जी का पेड़ आप देख रहे हैं, ये मेरा बहुत पुराना तुलसी जी का प्लांट है और इसको मैंने रिपॉट किया है। रिपॉट करने के बाद मैंने इसको कौन सा fertilizer दिया है, मैंने इसकी कैसे केयर की है, आज मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। और जो वीडियो में आपने पहले जो तुलसी जी का प्लांट देखा है, छोटे से बड़ा होता हुआ, वो इसी प्लांट की सीड से ग्रो किया गया है। तो उसको भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने उसको किस तरीके से मेंटेन किया और कैसे वो इतना बड़ा हुआ और इतना bhushi हो गया है। तो ये जो इस समय आप तुलसी जी का प्लांट देख रहे हैं, ये मेरे पास पाँच साल से है और उसके बाद मैं बहुत दिनों से सोच रही थी कि मैं इसकी रीपॉटिंग कर दूं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि इसकी रूट्स काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गई हैं, तो मुझे थोड़ी सी इनकी रूट प्रूनिंग करनी होगी और मुझे इन्हें नई सॉइल भी देनी है। दरअसल ये पाँच साल से इसी गमले में लगी हुई है, तो अब इनकी सॉइल को चेंज करना है, इनकी रूट प्रूनिंग करनी है और उसके बाद फिर से मैं इस प्लांट को अच्छे से ग्रो करूंगी और इसका भी अपडेट मैं अभी आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगी। बहुत ज़्यादा नहीं, हल्के हल्के हाथों से इनको थोड़ा सा ज़मीन पे प्रेस कर रही हूँ और इसकी खुरपी की मदद से मैंने सॉइल को थोड़ा सा ढीला कर लिया है। इससे क्या होगा ना कि हमारी जो प्लांट की जो सॉइल है वो बाहर आ जाएगी प्लांट के साथ ही। अभी मैं आपको दिखाती हूँ तरीका कि किस तरीके से प्लांट की सॉइल को आपको बाहर निकाल लेना है। देखिए हल्का सा मैंने ढीला किया और सारी सॉइल बाहर आ गई रूट्स के साथ। अब आप देखिए मेरी जो नीचे की रूट्स हैं प्लांट की, वो काली काली सी दिख रही हैं आपको। इसका मतलब है कि मैंने सही समय पे अपने प्लांट्स की रूट प्रूनिंग करने के बारे में सोचा, नहीं तो धीरे धीरे ये मेरा प्लांट मर जाता। तो मैं लगभग मैंने इसका थर्टी परसेंट जो सॉइल है रूट्स के साथ मैं इसकी निकाल लूँगी और उसके बाद जो ऊपर वाली रूट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा नहीं डिस्टर्ब करूँगी। देखिए कैसा जाला सा बन गया है। पता है ये क्या करता, अभी मेरे प्लांट की ग्रोथ को बढ़ने से रोकता और धीरे धीरे मेरा प्लांट ख़त्म हो जाता। पर अब मैं इस रूट्स की प्रूनिंग कर दूंगी तो फिर से मेरे प्लांट में नई जान आ जाएगी, फिर से मेरा प्लांट काफ़ी अच्छे से ग्रो करने लगेगा और उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो मैंने हल्के हल्के हाथों से सारी सॉइल को निकाल लिया है और रूट्स को भी हटा दिया है। मैं इस सॉइल को फिर से यूज़ करूंगी क्योंकि सॉइल मेरी काफ़ी अच्छी है। बस यह है कि जो मेरे रूट्स ख़राब हो चुके हैं उनको मैं अपनी सॉइल से निकाल दूंगी। उसके बाद मैं इस सॉइल को फिर से रीयूज़ करूंगी इसी पॉट में। तो अभी फ़िलहाल मैंने अपने प्लांट को कोई भी fertilizer नहीं दिया है। जो ये नॉर्मल सॉइल है, मैं इसी नॉर्मल सॉइल में ही अपने प्लांट को एज इट इज़ लगा दूंगी। मैं अभी कोई fertilizer नहीं दूंगी। जब मुझे लगेगा कि मेरे प्लांट में छोटी छोटी सी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है तब फिर मैं अपने प्लांट को fertilizer दूंगी। और fertilizer मैं क्या दूंगी वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा। क्योंकि पॉट मेरा एकदम ठीक है तो मैं इसी पॉट में ही अपने तुलसी जी के प्लांट को वापस रिपॉट करूँगी। और उसके बाद फिर जब मैंने इसको अच्छे से रिपॉट कर दिया था, फिर उसके बाद का भी मैं आपको अपडेट अभी दिखाती हूँ। रिपॉटिंग आप तभी करिएगा जब आपको लगे कि मौसम थोड़ा सा ठंडा है, बहुत तेज़ गर्मी नहीं है, बहुत तेज़ धूप नहीं निकली है, वो टाइम रिपॉटिंग के लिए सही होता है। क्योंकि इसके लिए क्या होता है ना कि फिर हमारा प्लांट अपना जो रिपॉटिंग शॉक होता है उससे बच जाता है। तो हालांकि तुलसी जी को जब आप रिपोर्ट करेंगे तो वहाँ पे वो रिपोर्टिंग शॉक वाली प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन फिर भी आप मौसम अच्छा रहे तभी रिपोर्ट करिएगा, शाम के टाइम ही प्लांट को रिपोर्ट करिएगा तो वो आपके प्लांट की ग्रोथ के लिए ज़्यादा अच्छा होगा। अब मैं आपको वो प्लांट दिखाती हूँ जो इस प्लांट की सीड से मैंने ग्रो किया था। तो देखिए जब इसे सीड से ग्रो हुआ था तब कितना छोटा था, और उसके बाद फिर मैंने इसे नए पॉट में शिफ्ट कर दिया था। तो नए पॉट में जब मैंने शिफ्ट किया था तो मैंने किस तरह की पॉटिंग मिक्स ली थी वो मैं अब आपको बताती हूँ कि कौन सी सॉइल लेनी है, कितना fertilizer लेना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे नॉर्मल जो गार्डन की सॉइल होती है वो ली है। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे गोबर की खाद ले ली है, और ये गोबर की खाद लगभग पाँच मुट्ठी गोबर की खाद आप रख लीजिए। उसके बाद मैंने एक मुट्ठी यहाँ पे नीम की खली डाल दी है और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। तुलसी जी के प्लांट को बहुत ज़्यादा fertilizer की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो fertilizer मैंने आपको बताया है बस आपको वही fertilizer देना है। हाँ, अगर आप ग्रोथ बहुत अच्छी चाहते हैं, तेज़ी से चाहते हैं तो एक fertilizer और है जो मैं अभी आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तुलसी जी को जब रिपॉट करेंगे तो भी शाम का टाइम ही चुनिएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ या बहुत ज़्यादा गर्मी धूप ना हो। और उसके बाद जब आप, जैसे मैं तो दो तुलसी जी के प्लांट एक ही पॉट में लगा रही हूँ, लेकिन हाँ अगर आप एक तुलसी जी का प्लांट ही लगा रहे हैं तो फिर आप पॉट थोड़ा छोटा लीजिएगा, क्योंकि जब हमारा पौधा बहुत छोटा होता है तो हमें एकाएक उसे बहुत बड़ा पॉट नहीं देना चाहिए। लेकिन मैं यहाँ पे दो तुलसी जी लगा रही हूँ तो इसलिए मैंने पॉट को थोड़ा सा बड़ा लिया है, क्योंकि अब इसी में ही ये ग्रो करेगा और इसी में ही जब ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा तब फिर मैं इन दोनों को सेपरेट कर दूँगी और उसका वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। जब भी आप प्लांट को रिपॉट करें उसके बाद उसे इतना अच्छे से पानी दीजिए कि पानी ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। इससे दो फ़ायदे हैं, एक तो सॉइल नीचे तक गीली हो जाएगी, हमारे प्लांट को अच्छे से भरपूर पानी मिल जाएगा, और दूसरा हमारा ड्रेनेज होल भी चेक हो जाएगा कि प्लांट में पानी अगर हम देंगे तो वो ड्रेनेज होल के थ्रू निकल रहा है कि नहीं।
इसके बाद मैं आपको अपडेट दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कुछ दिन बाद का अपडेट है और मैंने बीच में आप देख सकते हैं जहाँ दो ब्रांचेस लगी हैं वहाँ पे मैंने थोड़ी सी कटिंग कर दी थी और बीच में कट करने की वजह से प्लांट आप देखिए थोड़ा सा दो तीन ब्रांचेज उसमें और निकल गई हैं और जो वो सीड निकल रहे हैं उनको भी मैंने कट कर दिया था। सीड कट करना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब आपका प्लांट ग्रोइंग टाइम पे होता है और वहाँ पे जब प्लांट की सीड निकलती है तो फिर प्लांट अपनी ग्रोथ रोक के सीड प्रोड्यूस करने में अपनी सारी एनर्जी लगा देता है। ऐसे में अगर आप सीड नहीं हटाएंगे तो प्लांट ग्रोथ रोक देगा और वो सीड को पकाना शुरू कर देगा। और अभी हमारा प्लांट बहुत छोटा है, इससे हमें सीड नहीं लेने हैं, तो इसलिए अभी हम इसमें सीड नहीं पनपने देंगे। ये जो ग्रोथ है ये लगभग 10 से 15 दिन बाद की ग्रोथ है। तो ऐसे ही प्लांट ने धीरे-धीरे अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर दी थी और मैं समय-समय पे इसकी प्रूनिंग करती रहती थी। देखिए, जब हमने वहाँ पे बीच में कटिंग की थी तो उसके बाद देखिए यहाँ से फिर से न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। और यही फ़ायदा होता है जब हम प्लांट की कटिंग करते हैं। कटिंग करने से प्लांट में मल्टीपल ब्रांचेस निकलती हैं और हमारा प्लांट बिना किसी रुपए पैसे को खर्च किए, बिना फालतू के fertilizer दिए हमारा प्लांट काफ़ी घना हो जाता है। ये देखिए, फिर जब उस प्लांट ने सीड प्रोड्यूस किया था तो मैंने फिर से उस सीड को कट कर दिया है और इस कट करने का अपडेट अभी फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कितना मुझे फ़ायदा हुआ, प्लांट हमारा कितना ज़्यादा घना हो गया है। ये फिर 10 से 15 दिन बाद का है और अब देखिए प्लांट में और मल्टीपल ब्रांचेस निकल गई हैं। जहां ऊपर से मैंने कटिंग की थी वहां से कम से कम 4 से 5 ब्रांचेस निकली हैं। तो ये फ़ायदा होता है प्लांट की कटिंग करने का, उसकी प्रूनिंग करने का, और यही फ़ायदा है हमारे प्लांट की अच्छी ग्रोथ का भी। और अब जो मैं दिखा रही हूँ ये फाइनल रिजल्ट है, ये प्रेजेंट डे का मेरा प्लांट है। और अब आप देखिए उतने छोटे से प्लांट से मेरा तुलसी जी का प्लांट कितना बड़ा हो गया है। और चलिए मैं जो प्लांट मैंने रीपॉट किया था मैं उसका भी अपडेट दिखा देती हूँ। तो अब आप देखिए ये मैंने रिपॉट किया था और उसके बाद इसकी भी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है। तो ये फ़ायदा होता है प्लांट का समय समय पे प्रूनिंग करने का और रिपॉटिंग करने का। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।